नमस्कार, मैं आशुतोष कुमार और आप देख रहे हैं InKhabar dot com. Peripheral highway एक ड्रीम प्रोजेक्ट था भारत का और Delhi वासियों के लिए भी इससे कई फायदा है। आप जान रहे हैं Delhi वासी प्रदूषण की मार झेल रहे हैं और सबसे ज्यादा जो प्रदूषण होता है वो वाहनों से होता है। तो आपको आज एक बड़ी सौगात मिल गई Delhi वासियों को। इनडायरेक्टली कहेंगे, इनडायरेक्टली ये सौगात है क्योंकि ये जो पेरिफेरल हाईवे था इसका तो केएमपी नाम है, कुंडली पलवल मानेसर आपको हाईवे है। इससे आपको जो हरियाणा के सोनीपत है उससे आपको मानेसर और पलवल जाने में आसानी होगी। और इस हाईवे में पहले क्या होता था, किसी को जाना पड़ता था तो Delhi होकर जाना पड़ता था, लेकिन अब उन्हें Delhi होकर नहीं जाना पड़ेगा। वक्त तो बचेगा, पेट्रोल की बचत तो होगी, लेकिन इससे फायदा Delhi वालों का भी होगा। Delhi वाले प्रदूषण की मार से परेशान हैं और पिछले साल आप जानते हैं किस तरीके से जब प्रदूषण बढ़ गया था तो जितनी भी गाड़ियां थी, जो आपको कमर्शियल गाड़ियां थी जिससे सामान का आवागमन होता है, उससे Delhi के बॉर्डर के बाहर रोक दिया गया था। और अब जब ये हाईवे खुल गया है आज, तो इससे लगभग पचास हजार, पचास हजार जो कमर्शियल वाहन है जो रोजाना Delhi में प्रवेश करते थे वो नहीं करेंगे, जिसके कारण Delhi की हवा जो जानते हैं आप कितनी अशुद्ध हो गई है, लोगों का सांस लेना दूभर हो गया। और यहां तक कहा जाता है कि एक Delhi वासी रोजाना पॉल्यूशन से 50 सिगरेट पी लेता है। आपको बता दें ये जो आपको आज खुला है वेस्टर्न पेरिफेरल, ये 135 किलोमीटर का है और 6 महीने पहले जो ईस्टर्न खुला था वो भी 135 किलोमीटर का है और दोनों मिला के 270 किलोमीटर का हो गया। और ये जो आपको हाईवे है पूरे Delhi को एक सर्कुलर की तरह घेर लेता है, जिसके कारण कोई भी कमर्शियल गाड़ी, कोई भी बड़ी गाड़ी है उसे Delhi एंटर नहीं करना पड़ेगा। चलिए हम आपको बता दें क्या-क्या प्रमुख बातें हैं आपको KMP Express Way में। KMP Express Way 270 किलोमीटर लंबा है और आपको इसमें 6 लेन है और आपको 34 अंडरपास है, 64 पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग है। और अगर आप इस हाईवे पे चलेंगे जो 135 किलोमीटर का है, इसमें कई जगह रिफ्रेशमेंट सेंटर भी है। आप अगर हाईवे पे जा रहे हैं, थकान से आपको बहुत ज्यादा थकान हो गई तो आप रुक के रिफ्रेश भी हो सकते हैं। कई सारे लाइन होटल भी होंगे और आपको बता दें इसमें पुलिस स्टेशन भी है, तो ऐसा नहीं है कि कोई भी आपराधिक घटना घट जाए और अपराधी वहां से भाग जाए। वैसे आपको बता दें, लोग जब भी ऐसा हाईवे खुलता है, एक्सप्रेसवे खुलता है, तो सबसे ज्यादा चिंतित हो जाते हैं इसके टोल के बारे में। तो टोल की फिलहाल कोई जानकारी नहीं आई है कि इसका टोल कितना होगा, कमर्शियल वाहनों को कितना देना पड़ेगा, कार को कितना देना पड़ेगा और क्या दोपहिया वाहनों वालों को भी देना पड़ेगा, ये देखने वाली बात होगी। वैसे आपको बता दें ये जो प्रोजेक्ट है इसे 2009 में ही पूरा करने का टारगेट रखा गया था, लेकिन आज 9 साल बाद 2018 में पूरा हो पाया है और आम जनता के लिए खुल गया है। चलिए देर आए दुरुस्त आए, चलिए इससे कम से कम अब हरियाणा के लोगों को और Delhi वासियों को कोई बड़ा फायदा हो।
लगातार हम इस खबर पर नजर बनाए रखेंगे और इससे जुड़ी कोई बड़ी अपडेट आती है तो हम फिर हम आपके सामने आएंगे। लगातार इस तरह की खबरों को देखने के लिए हमारे चैनल इन खबर को सब्सक्राइब करें।